लुक्टर नीलम चुनेजा सै चारे इतिहास राज के महाविध्याले श्रीकरणपूर् महाविध्याले के यूटुब चैनल पर एवर फिर आपका स्वागत करती हूँ आज मैं भी बाट सेकिंड मिशे इतिहास के अंतरगर्द आपको सैकंड पेपर में राजस्तान के इतिहास को जानने के प्रमुस्तृत क्या है इसके बारे में चर्चा करना चाहती हो हमने पिछले लेक्चर के अंतरगर्द आपको राजस्तान के इतिहास को जानने के जो सादन है उसमें पुरा तात्विक सादनों के बारे में चर्चा की और उन पुरा तात्विक सादनों में विशिश कर हमने अभिलेकों के बारे में आपको बताया और जिसमें ये इस प्रश्ट किया कि राजस्तान का जो इतिहास है इसके जानकारी के लिए हमारे पास ऐसंख्यक अभी लेख हैं जिसको पढ़ने के बाद हम इतिहास की जानकारी जो हैं हासिल कर जटे हैं आज हम पुरा तात्विक साद्म में आपको जो अन्य साधन है उनमें सबसे पहले हम सिकों की बात करते हैं यह राजस्तान का जो इतिहास है इसके जानने के साद्म में सिकों का भी बहुत बड़ा योगदान जो है माना जाता है राजस्तान के अंतरगत सोनी, चांदी, तांबे और पत्थर के पने हुए परचूर मातरा में सिक्खे जो हैं मिरे हैं विशेश के जहां तक पत्थर के सिक्खों की बात आती है ये सिक्के प्रगेतिहा सिक्काल के या हमारे राजस्तान की जो प्राचिन सव्यताई हैं जैसे काली बंगा, आहड, इत्यादी जो हैं इन सिक्कों का प्रत्लन था यानि आदान परदान के अंतरगत इन सिक्कों को हम मिलाया जाता था इसके बारे में जानकारी जो हैं मिलती है लेकिन विशेशकर अगर हमें इतहा सिक्काल की बात करें तो उसकाल के अंतरकत हमें सोने चांदी और कांबे के यानि बने हुए अलग लग राजाओं के नाम के सिक्के मिले हैं जिससे हमें राजाओं के नाम के बारे में, उनके वंश के बारे में, उनके उपलब्धियों के बारे में और उनके विस्तार चित्र इत्यादी के बारे में जानकारी जो हैं मिलती हैं और इसके इलावा जो सिक्के हैं यह हमें राजस्तान की भाषा के बारे में और भाषाओं के इलावा उनके थार्मे के स्थिदी और उनके देवी देवता इत्यादी क्या थे इनके बारे और पारिवेस्तिती के बारे में और अर्थ विवस्ता के बारे में भी जानकारी मिलती है अर्थात राजस्तान के राजाओं का किनके राज्यों के साथ बारिक सबंद था इसके बारे में पता वो भी हमें सिक्कों से जो हैं चलता है राजस्तान की अगर हम सिक्कों की बात करे तो हमें यहां पर कई समय के या कई राजाओं के और कई जन्पदों के नाम के बने हुए सिक्के मिली हैं जिसमें मत्सय, मालव, शिव, योधे, इत्यादी जन्पदों का उलेखाता है और उनकी सिक्कों के उपर ये नाम अंगित होने के कारण उस समय इन सिक्कों का प्रजनन था, इसके बारे में जानकारी जो हैं मिलती है अब उस सिक्कों के बारे में जो चर्चा कर रही हैं, उसमें एक महरकुन बात ये भी आती है एक उस सिक्के ऐसे भी मिले हैं, जिन सिक्कों के उपर, यानि धार्मिक चित्र भी अंकित हैं और उन सिक्कों के उपर राजाओं के नाम और उनकी उपादियां भी जो हैं अंकित हैं उधान के लिए जो हमें प्रत्वी राच्चोहान के समय के जो सिक्के मिले हैं उसके अंतरगत हमें तामे के और जो चांदी के सिक्के जो हैं मिले हैं उसके अंतरका सोने के सिक्के जो हैं वो भी उपलब्द हुए हैं यानि उस समय तामवे के सिक्के जो थे इसको विशोपक के नाम से और चांदी के सिक्के को रूपक के नाम से और सोने के सिक्के को दीनार के नाम से जो जाना जाता था यानि कि सोनी चांदी और तामरे इन तीनों परकार के सिक्के चलते थे और उनकी वैल्यू उसी इसाफ से जो थी आंकी जाती थी प्रित्वी राच्चोहान के समय के जो सिक्के हैं उनके कुछ सिक्कों के उपर कहते हैं प्रित्वी राच्चोहान के सासत मुहमद बिन साम जो है ये नाम भी अंकित है उसे ये अनुमर लगा जाता है कि ये सिक्का जो है ये 1192 के द्राहिन के दुट्टे युद के बाद का सि सिक्कों के उपर अपना निवाम जो था अंकित करवाया इस से उनकी विजे का परमान जो है मिलता है और अब बात करते हैं महाराना कुंभा के समय की यहीं महाराना कुंभा जो मेवाड घिरा जाते सैशक्त और शक्तिशाली रा जाते उन्होंने भी अपने समय में सुनी इसकों के उपाधियों से हमें उनकी उपलब्भियों के बारे में इया उनके चरित्र के बारे में जानकारी जोग हैं मिलती है सिक्कों के अंतरकर जहां तक मध्ययूग की बात आती है अकबर जब कहतेक मुगल बंश के राजा बने उन्होंने आजस्थान के अधिकाश्टे राज्यों पर उन्होंने अधिकार कर लिया और राजस्थान के राज्यों के अपधिकार करने के बाद उन्होंने वहाँ पर एक सिक्ता जारी किया इसे सिक्ता एलजी के नाम से जाना जाता था और इन सिक्कों के उपर उन्होंने अपना नाम भी अंकित करवाया और इन सिक्कों को राजस्थान में उन्होंने जो था जारी कर दिया लेकिन राजस्तान के कुछ रज्यों को उन्होंने सिक्के बनाने और टकसाल लगाने की अनुमती विजोथी थी और जिसके अंतरकत कुछ रज्यों ने यानि अपने नाम के सिक्के विजोथे चलाए उधारन के लिए हम कुछ नाम आपके सामने रखने जा रहे हैं जैसे आमेर वियासत की जहा तक बात आती है, वहाँ पर जो कच्छवाहा मंश्था उन्होंने जाड़ शाही नाम का सिक्का चलाया, मेवार के अंतरगत जो सिस्थो दिया और गुहिल मंश्य राजा थे, उन्होंने चंदोरी नाम का स्वन सिक्के को उन्होंने जारी किया, मार का नेर के अंतरकत, यानि की बात आती है राठोर मेश्की, उन्होंने गजशाही नाम के सिक्के को जो था जारी किया, इसे ये पता चलता है कि राजस्तान के अंतरकत, यानि केंद्री परभाग के बाब जुर्वी कुछ रियास्तों को सिक्कों को ढढने की अन्मती जो थी दी गई आगे चलकर जब अंग्रेज भार्ट के अंतरगद आये और उन्होंने भार्ट के अधिकांश्टे भागों पर अधिकार कर लिया तो उन्होंने राजस्तान को भी अपने परभाव छेत्र में क्या था ले लिया और राजस्तान के अंतरगद उन्होंने चांदी के सिक के को जारी किया जिसे कल्दार के नाम से जाना जाता था द्वित्ते महायुद तर यह सिक्का भार्थ में चलता रहा और आगे चलकर कहते कि ब्रिटिश सरकार जो थे उन्होंने सिक्के के अंतरगत रुपे जैसे सिक्के जो थे इसको जो था संचालित किया और जिससे राजस्थान के सिक्षे बंद हो गए और अंग्रेजों के सिक्षे भार्ट के अंदर लंबे समय तक जो थे चलते रहे सवतंतर का प्राप्ती के कुछ समय बाद वी भारत में जो राजस्तान रज्ज था वहाँ अंगरेजियों के सिक्कों का प्रच्छन रहा लेकर उसके बाद जब भारत सवतंतर हो गया तो भारत में एक परकार की मुद्राइण चलाई गए और राजस्तान में भी उने सिक्वों का प्रश्नम जो था शुरूर हो गया इस से इन सिक्वों से एक चीज़ पश्टोधी है कि राजस्तान के अंदरगर्द जो सिक्के थे वो हमीशा एक जैसे नहीं रहे अलग-अलग रियास्तों ने अलग-अलग सिक्के चलाए और किन्द्रिय प्रभाग के कारण एक जैसी मुद्राएं भी चली और इस से राजस्तान के आर्थिक दशा के बारे में और राजनेकी रवस्था के बारे में जानकारी जो हैं मिलती है और जिस राजा के बहुत संख्यक सिक्के मिले हैं उसके अत्यरिक परभाव के बारे में और अल्प संख्यक जो मिले हैं उससे उनके अल्पकालिन परभाव के बारे में जांकारी जो हैं मिलती है यानि हम सिक्कों से भी इतिहास की जानकाली जो हैं ले सकते हैं अब हम बात कर रहे हैं समार्गों की राजस्तान का जो इतिहास है इसको जानने में समार्गों का भी बहुत बड़ा योगदान है जिसमें दुर्ग, मंदिर, स्तूप, स्तम, इत्यादी का उले खाता है राजस्थान के अंतरकर बहुत संख्यक मातरा में यानी दुर्गों का पता चलता है राजस्थान के भूमी तो दुर्गों के नाम से मयपरसिद है और राजस्थान में एक नहीं अनिकों विशाल दुर्व जो हैं बने हुए मिले हैं इन दुर्वों से हमें राजस्थान की सैनिक विवस्ता के बारे में दुर्वों के सुरक्षा के बारे में राजाओं की राज्य की सुरक्षा विवस्ता के बारे में यानी जानकारी मिलती है और ये पता चलता है कि राजस्थान के राजाओं ने बाहिये आकरवन से सुरक्षा के लिए बड़े बड़े किले बनवाए और इस से उनकी यानि महत्म कला और उनकी सुरक्षा व्यवस्था और शिल्प कला की जानकारी जो है मिंतिर अब बात करते हैं मंदिरों की राजस्तान में बहुत अधिक मात्रा में मंदिर भी मिले हैं जैसे एक लिंग का मंदिर, देलवाडा का मंदिर, रनकपूर का मंदिर, सासवकु का मंदिर और इसके इलावा कुषकर का मंदिर, सूर्य मंदिर इत्यादी मंदिर जो हैं मिले हैं इन मंदिरों से एक तो हमें महकुन बात जो है राजस्थान के स्थापत्य कला के बारे में और एक लोगों के धरम के प्रती लोगों की आस्ता के बारे में और एक वहां के शिल्प कला के बारे में जानकारी जो हैं मिलती है अर्था कि ये मंदिर भी हमें राजस्तान के इतिहास के बारे में जानकारी जो हैं देते हैं इसके इलावा जो स्तंब आते हैं यानि उससे भी हम इतिहास की जानकारी ले सकते हैं उधान के लिए जो राजस्तान में वीराटनगर में बीज़क की पाहड़ी है उसके पर मोरे यूग के बोध स्थापत्य कला के महत्पुन नमुने जो हैं मिले हैं वहाँ पर गोलवंदी का परमान भी मिला है बोध धर्म से सबंदित अभिलेक भी मिले हैं इसे ये सबस्ट होता है कि राजस्तान के अंतरगर्द यानि मूरे गाल के में जब थां उस समय राजस्तान में भी बोधार्ण का परचार हुआ और लोगों ने इस धर्म को सविकार किया इसकी जानकारी जोट हैं मिलती है यानि हम ये कह सकते हैं कि ये जो सामारक हैं चाहे हमें किसी भी रूप में मिलते हैं यह हमें इतिहास के बारे में जानकारी जो हैं देते हैं अब बात करते हैं भगना वशेशों की राजस्तान के जो उत्खनन का कार्या हुआ है उसके अंतरकत राजस्तान में कई सानों पर यानि भगना वशेशों हैं मिले हैं यानि कुछ इमारते खंडहर अवस्ता में मिली है और कुछ इमारते धर्ती के धरातर के नीचे सब्यता के रूप में हमें दविर्पी जो हैं मिली हैं और उस से हमें एतिहासिक रहस्यों के बारे में जांकारी जो हैं मिलती है उधारन के लिए राजस्तान में काली बंगा नामकस्तान जो के वरतमान में राजस्तान के हनुमन गड़ चिले में हैं वहाँ पर काली बंगा नामकसव्यता का बता चलता है और उस समय यानि काली वंगा में आर्थ से हजारों गर्ष पहले लोगों का रहन सेंट क्या था, लोग किस परकार से रहते थे, उनके धार्मिक भामनाई क्या थे और लोगों ने आर्थिक रूप में किन महसायों को अपना रखा था, इन सब के बारे में जानकारी जो है मिलती है, यानि इस से राजस्तान की अति प्राचिन सब्यता का उलेख जो है मिलता है, और इस काली वंगा की सब्यता को, यानि हडपा कालीन सब्यता या सिंदु खाट इस सब्यता को तामर योगिन सब्यता भी माना जाता है, और इस से हमें राजस्तान में आहर के जो लोग थे उनके रहन सैन, उनकी पेशखूशा, उनके अलनेक कई पक्ष जो है, इनके बारे में जानकारी जो है, मिलती है, और इस से के अतिरिक्त वहाँ पर कुछ चितर भी मिले हैं, जिस से हमें उनके चितरकला के बारे में भी पता जो है, चलता है, आहर के इलावा राजस्तान में और भी कई भर् पर नागोर, रंगमहल, इत्याली ऐसे स्थान हैं, जहां पर हमें प्राचिन सर्व्यताओं के अफ्षेश प्राप्थ हुए हैं, जो हमें राजस्तान की प्राचिन का और प्रगेति हासिक राजस्तान के बारे में जानकारी जो हैं देते हैं। ये जो अन्वेशन हुआ, उत्खनन हुआ, उसमें जो प्राचिन अफ्षेश मिले, उन अफ्षेशों में विशेश कर जो बात आती हैं, उपकर्णों की आती हैं, या मिट्टी के बने हुए बरतनों की आती हैं, अस्तरशश्त्रों की आती हैं, या अभूशनों की आती हैं। और उससे भी हमें राजस्तान के क्रमिक विकास के बारे में उलेक जो है मिलता है। उधान के लिए राजस्तान में जो बरतन मिले हैं प्राचिंकाल के उसमें अलग बरकार के यानि बरतन जो हैं मिट्टी के बने के मिले हैं। उसमें एक तो गेरवे रंके हैं जो सधारन बर्तन है और कुछ बर्तन काले और लाल रंके हैं कुछ बर्तन जो हैं सलेटी रंके हैं और कुछ बर्तन जो हैं यानि चमकीले यानि की मिट्टी के बने हुए हैं इस से हमें ये पता लगता है कि राजस्तान के जो प्राचिन सब् प्राचिन सव्यता के विकास के बारे में या उसके विकास क्रम के बारे में पता जो है चलता है और जहां तक यानि ओजारों की बात आती है उपकर्णों की बात आती है मिट्टी के वर्थनों के इलावा धातु के बने हुए कई उपकर्ण भी मिले हैं जिससे ये पता लगता है कि राजस्तान के आंतरकत रारम में लोग जो थे वो धातु के बारे में नहीं जाते थे दीरे दीरे जब उन्हें धातु का ग्यान कुआ तो उन्होंने अलग लग धात्वों को उपकर्णों के रुख में इस्तेमल करना प्रारम कर दिया अर्थात इससे भी हमें इतिहास की जानकारी जो है मिलती है अर्थात में ये खहना चाहती हूँ की राजस्तान का जो इतिहास इसकी जानकारी के जो सादन है उन सादनों में हमें अनिको पुरा तात्विक सादनों के आप उलेख मिलता है या उसकी जानकारी जो है मिलती है अगर हम उनका सुक्षम तृष्टी से अवलोकन करें या उसे देखें तो हम इतिहास के बहुत से पक्षों के बारे में जानकारी जो हैं ले सकते हैं या इससे हमें इतिहास के बारे में हमें पता जो हैं लगा सकते हैं आज हमने बात की आपको बुरा तात्विक साथनों की इसके बाद हम आपको पुरा लेखिये साधन जो के राजस्तान के उससे इतिहास की क्या जानकारी मिलती है इसके बारे में चर्चा हम अगले लेक्चर में आपसे करेंगे धन्यवा